ये मैंने कहा ये घोषणा के नशा में है शिवराज सिंह जी कि वो देख रहे हैं प्रदेश में जगह जगह जाकर कि जनता का मूड क्या है, लोगों के चेहरों से समझ आ जाता है।
चुनाव नजदीक आए नहीं कि madhya pradesh की सियासत में नेताओं की तरफ से बयानबाजी का दौर शुरू हो गया। एक और जहां केंद्रीय मंत्री jyotiradityascindia लगातार सरकार की तारीफ कर रहे हैं और जनता के दिल में विश्वास बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो वहीं विपक्षी पार्टी की बात करें तो कांग्रेस में चाहे कमलनाथ हो या फिर दिग्विजय सिंह, वो भी लगातार एक शिवराज कभी सिंधिया पर निशाना साधते नजर आ रहे हैं। हाल ही में अगर बात करें तो दोनों बड़े नेताओं का बयान सामने आया, कमलनाथ का भी और jyotiradityascindia का भी, जिसमें सिंधिया विमानों को लेकर बात कर रहे हैं कि विमान में किस तरीके से लोगों की अगर हम बात करें तो उनका संख्या ज़्यादा हो गया है कि भाई वो लोग यात्रा विमान से ज़्यादा कर रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ कमलनाथ जो है वो madhya pradesh में जो शिवराज सरकार है उस पर निशाना साधते नजर आ रहे हैं। उनका ये कहना है कि इस बार madhya pradesh के चुनाव में बीजेपी की सरकार नहीं बनने वाली, क्योंकि जनता शिवराज सरकार से परेशान है और इस बार कांग्रेस पार्टी को मौका देने वाली है। तो क्या इस बार अगर मैं देख हम देखें तो कमलनाथ वर्सेस सिंधिया की लड़ाई देखी जाएगी, क्योंकि यही सिंधिया कांग्रेस में थे जब कमलनाथ मौजूद थे, सिंधिया कांग्रेस से अलग होकर बीजेपी में गए। तो ऐसे में देखा जा रहा है कि दो बड़े दिग्गज नेता क्या चुनावी मैदान में उतरने की तैयारी कर रहे हैं और सिंधिया वर्सेस कमलनाथ की इस सियासी लड़ाई में किस पार्टी को फायदा होगा ये देखना होगा। लेकिन अपने दर्शकों को दिखाते हैं कि jyotiradityascindia क्या कुछ कह रहे हैं।
Thanks to the Prime Minister and the Finance Minister, we have been given uh, additional grant to build an additional 50. Uh, and therefore, we plan to increase last mile connectivity. Uh, within Udan, as you all are also aware, I have introduced the small aircraft scheme uh, to make sure that we increase last mile connectivity into the hinterland. The SAS has uh, three models, one per seat, one for the whole plane, and the third to also look at certain small uh, aircraft which are sub 20 seater.
तो सुना आपने कि सिंधिया क्या कुछ कह रहे हैं और ऐसे में कमलनाथ की तरफ से भी पलटवार आता है। shivraj singh chouhan को लेकर कहते हैं, सिंधिया को लेकर कहते हैं, चुनाव को लेकर कहते हैं कि भाई इस बार जो है बीजेपी को madhya pradesh से अपना बोरिया बिस्तर बांध लेना चाहिए। क्या कुछ कह रहे हैं कमलनाथ, देखिए रिपोर्ट।
देखिए, ये शिवराज सिंह जी आ, किसको गाड़ेंगे, किसका अंत करेंगे, मैं उसमें पड़ना नहीं चाहता, पर मैं गाड़ूंगा।
मैं अंत करूंगा महंगाई का, भ्रष्टाचार का, बेरोजगारी का, इन चीज़ों को मैं गाड़ूंगा। हर वर्ग परेशान है, किसान परेशान है। अभी मैं नरसिंहपुर से आया, आज आया हूँ। नरसिंहपुर में किसान परेशान है, उनको अपने गन्ने के लिए बीज नहीं मिल रहा, सही बीज नहीं मिल रहा, उनको कीमत नहीं मिल रही, मूल्य नहीं मिल रही। हर किसान परेशान है खाद के लिए, बीज के लिए। ये पूरे प्रदेश में हाल है। पूरे मालवा निमाड़ में लहसुन एक रुपये डेढ़ रुपए में बिका, प्याज लो, टमाटर लो, ऐसी कौन सी चीज़ है जो और कौन सा वर्ग है जहां लोग परेशान नहीं है। ये तो इनके मंत्री बेचारे, मैं तो उनको बेचारा कहता हूं कि वो कैसे फंसे हुए हैं। आ, ये हर जगह इन्होंने जहां विकास यात्रा भी निकाली, 160 विधानसभा क्षेत्रों में हाँ इनकी खिलाफत हुई, लोगों ने आ, इनके अपशब्द बोले। ये आज हालत है। ये मैंने कहा ये घोषणा के नशा में है शिवराज सिंह जी कि वो देख रहे हैं प्रदेश में जगह जगह जाकर कि जनता का मूड क्या है, लोगों के चेहरों से समझ आ जाता है कि क्या मूड है। और जहाँ तक छिंदवाड़ा का प्रश्न है, मैं ये कहना चाहता हूँ, बीजेपी कमलनाथ से नहीं लड़ती, जब छिंदवाड़ा में चुनाव लड़ती है छिंदवाड़ा की जनता से लड़ाई करती है। और ये, ये चुनाव छिंदवाड़ा की जनता और बीजेपी के बीच में है। मैं यहाँ राजनीति नहीं करता, मैं एक समाज सेवक के रूप में छिंदवाड़ा में मैंने अपना जीवन समर्पित किया है।
ये रिपोर्ट आपने देखी जिसमें हमने दोनों नेताओं का बयान अपने दर्शकों को सुनवाया, जो कि सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि madhya pradesh की सियासत में दो नए चेहरों के उतरने से, आमने सामने की टक्कर से madhya pradesh की सियासत अब और ज्यादा आगे जो है वो बढ़ती नजर आ रही है। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।